हाय फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर मुशर्रफ हुसैन आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो अभी तक हमने पिछली वीडियो में बात की थी कोरोना से रिलेटेड, उनके सिम्टम्स, उनकी प्रिकॉशंस, उसके अलावा कौन-कौन से इन्वेस्टिगेशंस होने ज़रूरी होते हैं, और हमने होम क्वारंटाइन की बात की थी। आ, उसके अलावा हमने बात की थी वैक्सीन को लेके भी। और आज इस वीडियो में जो मैं बात करने जा रहा हूँ ये एक तरह का हेल्थ टिप है उन मरीज़ों के लिए जो अस्पताल से डिस्चार्ज होके आए हैं कोरोना के मरीज़, क्योंकि आ, सरकार की गाइडलाइंस के हिसाब से मरीज़ को डिस्चार्ज होने के बाद भी घर में कुछ दिनों तक आइसोलेट या क्वारंटाइन में रहना पड़ता है। तो उन दिनों के लिए कुछ ऐसी एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी होगा मरीज़ के लिए जिनसे उनका लंग्स का फंक्शन इम्प्रूव हो, और उसके लिए बहुत छोटी सी सिंपल सी स्मॉल एक्सरसाइजेज हैं। तो वीडियो को आखिर तक आप ज़रूर देखते रहें और I am very sure कि इससे मरीज़ों को बहुत जल्दी फ़ायदा होगा और रिकवरी रेट काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि अस्पताल से आने के बाद कोरोना से एक वीकनेस रहती है और कोरोना की बीमारी ऐसी है जो लंग्स को इफ़ेक्ट करती है। तो हमें अपने मरीज़ों के लंग्स को बचा के रखना है और उनको फर्दर इम्प्रूव करना है। तो पॉइंट्स में हम बात करते हैं। सबसे पहली एक्सरसाइज क्या होगी कि जब मरीज़ घर पे आएगा तो इस बात का ध्यान रखें कि मरीज़ का जो सरहाना है या जो सर की तरफ का हिस्सा है वो ऊंचा रहे। उसके साथ साथ मरीज़ को कोशिश की जाए कि वो करवट से लेटे, या अगर वो उल्टा लेटता है पेट पेट के बल तो वो बहुत अच्छा है, क्योंकि उल्टा लेटने से क्या होता है कि जो लंग्स के पोस्टीरियर लोब्स हैं वहाँ तक ऑक्सीजन का फ्लो हो जाता है, जिससे हमारे लंग की कैपेसिटी बढ़ती है। तो ये एक बहुत अच्छा है। हम हॉस्पिटल्स में भी हम इसको इस पोजीशन में वेंटिलेशन देते हैं, तो जिससे एस पी ओ टू लेवल काफ़ी अच्छा इंप्रूव होकर आ जाता है। उसके अलावा जो दूसरी एक्सरसाइज होगी दोस्तों वो होगी एक चेयर पे बैठ जाए और आगे की तरफ लीन करे और लंबी लंबी सांस ले, या जैसे टेबल पे हेड डाउन करके रखते हैं अपना दोनों हाथ ऐसे करके, तो उसमें भी ये होगा कि सपोर्ट मिलेगा और लंग्स का लंग्स की तरफ ऑक्सीजन का फ्लो बढ़ेगा। उसके अलावा जो एक छोटी सी एक्सरसाइज होगी, क्योंकि कई दिनों तक मरीज़ अस्पताल में बेड पे लेट के आया होता है और हमें बचाना होता है जो ब्लड का थक्का है उसको भी जमने से, तो बहुत देर तक एक ही पोजीशन में ना लेटे रहें या एक ही पोजीशन में ना बैठें। बैठना बहुत ज़रूरी है, चेयर पे बैठें, पूरे टाइम नहीं लेटें, और जब लेटें तो उल्टा लेटें। और जब हम बैठते हैं तो कोशिश करें कि बैठ के सहारे बैठ के अपने पैर्स को मूव करें या पंजों के बल खड़े होके हील्स को ऊपर उठाएं नीचे करें, तो उससे क्या होगा कि जो टांगों के अंदर जो है काफ मसल्स में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा। आ, हम ऐसे काम करें छोटे छोटे, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज ना करें, लेकिन ऐसी छोटी छोटी एक्सरसाइज कर सकते हैं जिसमें हमें लगे कि यस लंग्स के अंदर ऑक्सीजन का या एयर का इनहेलेशन बढ़ रहा है। उसके अलावा हम रिलैक्सिंग एक्सरसाइज जो होते हैं वो भी हम कर सकते हैं, खासतौर से इनको ब्रीदिंग एक्सरसाइज कहते हैं। तो उसमें क्या होगा कि हम एक हाथ छाती पे रख लें, एक पेट पे रख लें और हम एक ब्रीद इन और ब्रीद आउट करें।
तो ये स्टेप हम हर बार कम से कम पाँच से दस बार करें। नाक से सांस लंबी खींचे और मुंह से पूरे सांस बाहर निकाल दें, तो इससे क्या होगा कि आपके लंग की कैपेसिटी बढ़ेगी। ये बहुत ही कारगर एक्सरसाइज है। उसके अलावा हम एक स्पायरोमीटर या हम उसको रेस्पायरो रेस्पिरेटरी मीटर कहते हैं, हम वो ले सकते हैं, जिसकी जिसमें क्या होता है कि तीन बॉल्स पड़े होते हैं छोटे छोटे तीन कलर के, उसमें हमें फूंक मारना होता है ज़ोर से। तो वो यही है, जैसे हम एक्सेल करते हैं तो उसमें जितना प्रेशर लगाते हैं तो वो बॉल्स उतना ही ऊपर उठती हैं, तो इससे भी हमारे लंग्स की कैपेसिटी बढ़ती है। उसके अलावा हमें मरीज़ के खान पीन का बहुत ज़रूरी ध्यान देना है, उसको समय पे खाना दें, टुकड़ों टुकड़ों में थोड़ा खाने दें, लिक्विड्स वो ज़्यादा से ज़्यादा लें। ध्यान रहें रखें कि उनके पास कोई Smoking ना करे, और अगर कोई मरीज़ पहले से स्मोकर है तो उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो धूम्रपान से बचें। Family का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो इतने दिनों तक कम से कम हफ्ता दस दिन तक वो अस्पताल में अकेले रह के आए हैं, तो उनको उन चीज़ों के लिए भी, या तो उनको जिस चीज़ में मन लगता हो पढ़ने के लिए या किसी मनोरंजन के लिए, उसमें उसको इन्वॉल्व करें। योगा भी बहुत इंपॉर्टेंट है, हम योगा की एक्सरसाइजेस भी कर सकते हैं जो ब्रीदिंग को इम्प्रूव करते हैं। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आज का मेरा ये हेल्थ टिप आपको पसंद आया होगा और मैं इसी तरह के दूसरे हेल्थ टिप्स को कंटिन्यू आपके सामने लाता रहूँगा। अगर आपको ये हेल्थ टिप पसंद आया हो तो शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। प्लीज़ बेल आइकन दबाएं सो that आपको नोटिफिकेशंस आते रहें। धन्यवाद।